Dheeraj Sir Commerce Classes में आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है Depreciation, जिसमें हम पढ़ेंगे मूल लागत से किस प्रकार से क्रमागत शेष पद्धति में परिवर्तन होता है, ह्रास का मेथड।
आज आपके सामने Depreciation का प्रॉब्लम नंबर 16 है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ह्रास का यह क्वेश्चन class12 का है। ट्रैक्टर्स लिमिटेड ने 1 जनवरी 2013 को 3 लाख रुपए में एक मशीन क्रय की और उसके लगाने में 6,000 रुपये व्यय किए। उसी वर्ष 1 जुलाई को 1,50,000 में दूसरी मशीन क्रय की गई। 1 जनवरी 2015 को पहली मशीन यानी 3,06,000 वाली इसको 1,20,000 रुपये में बेच दी गई तथा उसी दिन 75,000 रुपये की नई मशीन उसके स्थान पर क्रय की गई। इस कंपनी में ह्रास 10% वार्षिक की दर से लागत मूल्य पर यानी स्थायी किस्त पद्धति के हिसाब से निकाला जाता था। 2015 में उसे 15% वार्षिक क्रमागत ह्रास प्रणाली में बदल दिया गया। 2013 से 17 तक यानी 2013 से 2017 तक का कंपनी का मशीन खाता बनाइए। तो आइए चलते हैं, शुरू करते हैं और एक एक करके बारीकी से इसके पॉइंट पर ध्यान देते हैं। 2013 जनवरी में 3 लाख प्लस 6,000, तो 3,06,000 में ये मशीन खरीदी गई। उसी वर्ष एक मशीन 1.5 लाख रुपए में और खरीदी गई। इस बात का ध्यान रखेंगे 2013 में दो मशीनें खरीदी गई हैं, इन पर नज़र लगानी होगी। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप इसको हम सोल्व करते हैं और देखते हैं कि यह प्रॉब्लम आखिर कैसे सोल्व होगी। सबसे पहले देखेंगे, लिखा है यहाँ पर मशीनरी अकाउंट, तो मशीनरी अकाउंट यहाँ लिखेंगे जनवरी 2013, जनवरी 1 को हमने मशीन खरीदी है, टू बैंक अकाउंट लिखेंगे और यहाँ 3,06,000 रुपये पूरी रकम लिखेंगे। और 2013 दिसंबर 31 को इस पर हम Depreciation काटेंगे, लेकिन हमेशा यह ध्यान रखेंगे कि क्या एक साल में दो मशीन तो नहीं खरीदी गई। तो यहाँ पता चलता है कि इसी साल में जुलाई 1 को एक मशीन और खरीदी गई, तो हम यहाँ पर टू बैंक अकाउंट के नाम से डेढ़ लाख रुपए की जो दूसरी मशीन खरीदी है उसे भी लिखेंगे। बाय Depreciation पहली मशीन, इसका दस प्रतिशत कटेगा तो एक जीरो कम हो जाएगा, तो तीस हज़ार छः सौ रुपये Depreciation होगा। दूसरी मशीन डेढ़ लाख की है, इसका दस परसेंट हम जुलाई से दिसंबर तक काटेंगे छः महीने का, तो साढ़े सात हज़ार रुपये होगा। इन दोनों का Depreciation ध्यान से देखेंगे तो तीस और सात सैंतीस एक अड़तीस हज़ार सौ रुपये होता है। इसके बाद इसी डेट में जब हम इसका बैलेंसिंग करेंगे तो यानी बैलेंस सीडी करेंगे तो वह कितना होगा घटा के चेक कर लेंगे। किसमें से घटाएंगे, ये दोनों मिला के चार लाख छप्पन हज़ार रुपये होते हैं। चार लाख छप्पन हज़ार में से ये अड़तीस हज़ार सौ रुपये घटा दिए जाएंगे। अड़तीस हज़ार सौ, तो यहाँ पर लिखेंगे चार लाख छप्पन हज़ार रुपये, और जब हम अड़तीस हज़ार सौ रुपये घटाएंगे तो जीरो जीरो नौ और एक दस, और यहाँ पर आठ सात पंद्रह और एक सोलह, आठ सात पंद्रह एक सोलह, तीन एक चार और एक पाँच, तो चार लाख सत्रह हज़ार नौ सौ रुपये का बैलेंस यहाँ पर शो होगा। चेक कर लेते हैं, चार लाख सत्रह हज़ार नौ सौ प्लस अड़तीस हज़ार सौ, तो इसका दोनों का टोटल चार लाख छप्पन हज़ार हो जाएगा। अब इस इधर हम पहुँचेंगे दो हज़ार तेरह के बाद दो हज़ार चौदह में जनवरी एक को इसका बैलेंस ब्रॉड डाउन करेंगे। जो सीडी है वह बीडी जरूर होगा, वही चार लाख सत्रह हज़ार नौ सौ रुपये लिखेंगे। यहाँ पर दो हज़ार चौदह में किसी मशीन का ना तो खरीदना संभव हुआ है ना ही बेचना संभव हुआ है। कुल मिला के सिर्फ Depreciation दोनों मशीनों पर लगेगा लागत मूल्य पर। जब सवाल में लागत मूल्य पर कहा जाए तो इसका मतलब है हमेशा इस पर Depreciation लगेगा, ना कि इसके बैलेंस पर। तो तीस हज़ार छः सौ पहले आया था एक साल का Depreciation, तो वही तीस हज़ार छः सौ यहाँ भी रहेगा, इसका दस परसेंट। और यहाँ पर ये मशीन हमने जुलाई में ख़रीदी थी, तो हमने इसको दिसंबर इकतीस तक चलाया था, यानी छः महीने चलाया था, तो छः महीने का Depreciation कटा था। लेकिन यहाँ पर एक जनवरी से हम चलाएंगे और दिसंबर इकतीस तक चलाएंगे, तो हम इसको जाहिर सी बात है कि पूरे बारह महीने चलाएंगे। तो इस डेढ़ लाख पर यहाँ पर पूरे बारह महीने का Depreciation पंद्रह हज़ार रुपये लगेगा। अब दोनों का Depreciation मिला के पैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये होता है। हमारे पास 2014 में कोई इन्फॉर्मेशन न तो बेचने की ही है और न ही खरीदने की है। अब हम टोटल चार लाख सत्रह हज़ार नौ सौ में से ध्यान देंगे, इनको घटाएंगे। चार लाख सत्रह हज़ार नौ सौ में से किसको घटाएंगे, पैंतालीस हज़ार छः सौ को घटाएंगे तो हमें बैलेंस सीडी का पता चल जाएगा कि कितना रुपया बचेगा। तो यहाँ पर देख लेते हैं, यहाँ नौ है तो छः और तीन नौ होता है, पाँच और दो सात होता है, सात और चार ग्यारह, तीन और एक चार, तीन लाख बहत्तर हज़ार तीन सौ रुपये का बैलेंस यहाँ पर होता है। अब हम पहुँचते हैं दो हज़ार पंद्रह जनवरी फर्स्ट को टू बैलेंस ब्रॉट डाउन करेंगे और इस साल कुछ बातें ऐसी हुई हैं, कुछ घटनाएं ऐसी हुई हैं जिसमें मशीन को बेचना पड़ा। कौन सी मशीन को बेचना पड़ा, उसके बेचने से फ़ायदा हुआ है या नुकसान हुआ है, क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है, ये तमाम चीज़ें हम पढ़ते हैं सवाल में। पहले सवाल को देखते हैं कि कौन सी मशीन बेची गई है। आपकी स्क्रीन पर सवाल यहाँ मौजूद है। यहाँ लिखा है एक जनवरी 2015 को पहली मशीन यानी कि तीन लाख छः हज़ार वाली एक लाख बीस हज़ार में बेची। एक जनवरी 2015 को जो खरीदी थी, 2015 को बेची है उस मशीन को जो 2013 जनवरी में खरीदी है। इस बात को ध्यान रखेंगे कि बेचने की तारीख जनवरी है, अर्थात 2015 में इस मशीन को चलाया नहीं गया। अगर चलाया नहीं गया तो Depreciation भी नहीं कटेगा। और तुरंत पिछहत्तर हज़ार रुपये की एक नई मशीन आ गई है। Depreciation का मेथड भी 2015 में 15% वार्षिक क्रमागत ह्रास प्रणाली में इन्होंने बदल दिया है। यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण बिंदु हमारे सामने आ चुका है। सवाल को देखिए और इसकी बारीकियों पर बहुत अच्छी पकड़ बना के रखिए। ध्यान देंगे, यहाँ पर हमने एक मशीन और खरीदी है उसी दिन, तो यहाँ लिखेंगे जनवरी फर्स्ट टू बैंक अकाउंट। पहले उस मशीन को लिख लेते हैं जिसको हमने अभी-अभी खरीदा है पिछहत्तर हज़ार रुपये का। उसके बाद हम तीन लाख छः हज़ार वाली को बेचेंगे। तो यहाँ पर दो हज़ार पंद्रह में एक जनवरी को यानी जनवरी फर्स्ट को ही इन्होंने बेच दिया। तो बाई बैंक अकाउंट।
जिस मशीन को बेचा है उसकी कीमत यानी विक्रय मूल्य एक लाख बीस हज़ार रुपये है, अर्थात सेलिंग प्राइस। इसके बाद इस मशीन को बेचने से घाटा हुआ तो हुआ कितना, यह जानने की हमें बहुत ज़रूरत है। वर्किंग देखिए ध्यान से। 2013 में इस मशीन को जब हमने ख़रीदा था तो तीन लाख छः हज़ार में ख़रीदा था। इसका हमने पूरे साल का Depreciation तीस हज़ार छः सौ काट लिया तो दो लाख पंद्रह हज़ार चार सौ रुपये बैलेंस बचा है। यह बैलेंस लिख सकते हैं। इसके बाद हमने 2014 में फिर Depreciation, क्योंकि स्थायी किस्त पद्धति चल रही है तो तीन लाख छः हज़ार पर ही काटेंगे और तीस हज़ार छः सौ रुपये Depreciation आएगा। अब हमारा जो बैलेंस बचा वो दो लाख चौवालीस हज़ार आठ सौ बचा। अब हम 2015 में आ चुके हैं। 2015 में हमने इसको चलाया ही नहीं, हमने तुरंत बेच दिया। जनवरी एक को बैलेंस आया, तुरंत हमने एक लाख बीस हज़ार में सेल कर दिया। तो अब हमें देखने वाली बात यह कि हमें घाटा कितने का हुआ। जो मशीन दो लाख चौवालीस हज़ार आठ सौ की थी उसको तुरंत बेचा गया तो एक लाख बीस हज़ार रुपये बेचा गया इतने रुपए में, तो एक लाख चौबीस हज़ार आठ सौ का घाटा भी हो गया। तो यहाँ से हम लॉस और सेल और Depreciation, Depreciation तो है नहीं, तो लॉस और सेल इन दोनों को ही हम यहाँ पर लिखेंगे। कहाँ पर? यहाँ क्रेडिट साइड में एक जनवरी 2015 को। तो अब हमें घाटा हुआ एक लाख चौबीस हज़ार आठ सौ का, उसको यहाँ लिखेंगे। अब सवाल ये है कि अब Depreciation जो लगेगा आखिर वह किस मशीन पर और कितना लगेगा, यह देखने वाली बात है। अब यहाँ पर हम दिसंबर 31 लिखने चल रहे हैं। अब हम यहाँ Depreciation के बारे में सोचेंगे कि भाई कितने रुपए पर और कौन सी मशीन पर Depreciation लगाया जाए। तो यहाँ पर आपको समझा देता हूँ मैं कि महत्वपूर्ण वाली बात क्या है। सबसे इम्पोर्टेंट, ये मशीन जा चुकी है, हमारे पास ये मशीन बची है। ये मशीन हमने जुलाई में ख़रीदा था डेढ़ लाख रुपए का। इसका Depreciation एक बार यहाँ कटा पिछहत्तर सौ रुपये का और यहाँ कटा पंद्रह हज़ार रुपये का। दो Depreciation कट चुके हैं। दोनों Depreciation कटने के बाद जो वैल्यू उसकी यहाँ बचेगी उसी पर हम Depreciation काटेंगे। तो सबसे अच्छा है कि एक लाख पचास हज़ार में से साढ़े सात हज़ार ये और पंद्रह हज़ार ये घटा दीजिए। यदि हम एक लाख पचास हज़ार में से इस मशीन का बैलेंस घटा देते हैं, कितने रुपए? बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये। बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये घटा देंगे तो उस मशीन का बैलेंस यानी डेढ़ लाख वाली मशीन का बैलेंस एक लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये होता है। इसी पर Depreciation 2015 में कटेगा, पंद्रह परसेंट कटेगा। पंद्रह परसेंट काटने के लिए पंद्रह बटे सौ करेंगे, जीरो से जीरो ख़त्म हो जाएगा। इसकी मल्टीप्लाई इसमें कर दीजिए, पंद्रह पंजे पिछहत्तर पाँच हासिल सात, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, सात एक सौ बारह की दो हासिल ग्यारह, पंद्रह दूनी तीस और ग्यारह इकतालीस की एक हासिल चार, पंद्रह कम पंद्रह और चार उन्नीस, तो उन्नीस हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये इसका Depreciation होगा मशीनरी सेकेंड का, उन्नीस हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये। अब तीसरी मशीन ये जो कि अभी हमने यहाँ खरीदी है पिछहत्तर हज़ार रुपये की, इसका Depreciation पंद्रह परसेंट से और काटेंगे तो पिछहत्तर हज़ार गुणा पंद्रह बटे सौ, इसका पूरे साल का कटेगा क्योंकि इसको हमने जनवरी में खरीदा है, जनवरी से दिसंबर तक पूरे साल का कटेगा। पंद्रह सत्ते यहाँ पर देख लेंगे, पंद्रह जीरो जीरो, पंद्रह पंजे पिछहत्तर की पाँच हासिल सात, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच और सात एक सौ बारह, ग्यारह हज़ार दो सौ पचास रुपये। इसका Depreciation ग्यारह हज़ार दो सौ पचास रुपये होगा। अब यहाँ पर हमने Depreciation बदल दिया है, पंद्रह परसेंट कर दिया है, तो यहाँ पर शुरू में चला दस परसेंट, लेकिन दो हज़ार पंद्रह में आके हो गया ये पंद्रह परसेंट, तो यहाँ पर देखना होगा और इन दोनों को जोड़ के तीस हज़ार तीन सौ पिछहत्तर रुपये का बैलेंस Depreciation का मतलब टोटल होगा। इसके बाद हम इस तारीख को चेक करेंगे कि हमारे मशीन का जो बैलेंस सीडी का अमाउंट है वह कितना होगा। तो इसके लिए हमें जोड़ना होगा दोनों को, इन दोनों मशीनों को, मतलब ये दोनों बैलेंस जोड़े जाएंगे तो इनका जो टोटल होगा चार लाख सैंतालीस हज़ार तीन सौ होगा, चार लाख सैंतालीस हज़ार तीन सौ। इधर भी लिखेंगे और यहाँ भी लिखेंगे, दोनों तरफ लिख करके इस चार लाख सैंतालीस हज़ार में से हम इसको घटाएंगे एक लाख बीस हज़ार को, एक लाख चौबीस हज़ार आठ सौ को और तीस हज़ार तीन सौ पिछहत्तर को, इन तीनों को क्रमशः घटा देंगे। तो घटाने के बाद जो हमारा बैलेंस होगा वह होगा एक लाख बहत्तर हज़ार एक सौ पच्चीस का, एक लाख बहत्तर हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये का। यहाँ पर ये सवाल अब समाप्त हो चुका है। हमने यहाँ पर सीख लिया कि किस प्रकार से एक मेथड Depreciation का चल रहा होता है और दूसरा मेथड अचानक बदलता है तो उसका हम किस प्रकार से लेखा जोखा करते हैं। और इसी तरह से हमारा क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखेंगे कंप्लीट हो चुका है। सोलहवां क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कंप्लीट हो चुका है। इस प्रकार से आपने देखा क्वेश्चन नंबर जो सिक्सटीन है कितनी आसानी से कंप्लीट हो गया है। और यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन मौजूद है जिसको आप देख रहे हैं इस वक्त इस तरह से।
अब चलते हैं, शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 आपकी स्क्रीन पर यहाँ मौजूद है। यहाँ लिखा है 1 जनवरी 2011 को एक लिमिटेड कंपनी ने 6000 रुपये में एक पुराना यंत्र खरीदा, 4000 रुपये उसकी मरम्मत में व्यय किए। उसी वर्ष 1 जुलाई को 5000 रुपये लागत का एक अतिरिक्त यंत्र खरीदा गया। 1 जुलाई 2013 को 1 जनवरी 2011 में खरीदा गया यंत्र, यानी ये वाला यंत्र जो 6000 प्लस 4000 में यानी 10000 में खरीदा गया था, ये बेकार हो गया, अप्रचलित हो गया और इसको 2000 रुपये में बेच दिया गया। उसी दिन 12000 रुपये की लागत का एक यंत्र नया खरीदा गया, यानी 1 जुलाई 2013 को ही इन्होंने पहली मशीन बेची और दूसरी मशीन तुरंत 12000 रुपये में इसी दिन खरीद लिया। तारीख बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। जो Depreciation मिस्टेक होती है वो तारीख की वजह से होती है। 31 दिसंबर को प्रति वर्ष संपत्ति की मूल लागत पर 10% वार्षिक की दर से ह्रास का प्रबंध किया जाता था, लेकिन 2014 में कंपनी ने ह्रास काटने की इस विधि में परिवर्तन कर दिया और 15% वार्षिक की दर से क्रमागत ह्रास पद्धति अपना ली गई। उपयुक्त विवरण से 2011 से लेकर 16 तक, यानी 2016 तक प्रत्येक वर्ष का यंत्र खाता बनाइए। तो चलिए शुरू करते हैं। 2011 जनवरी 1 को पहली मशीन 10,000 की और उसी वर्ष 1 जुलाई 2011 को ही दूसरी मशीन 5000 की खरीदी गई। 2012 में कुछ नहीं हुआ है। 2013 में जो पहली मशीन खरीदी थी 1 जुलाई 2013 को बेकार हुई और उसको उन्होंने बेचा है, वह भी 2000 में तुरंत 12000 की मशीन खरीदी है। मेथड 2013 में नहीं बदलता है, ध्यान रखेंगे, मेथड बदलता है 2014 में, इस बात को ध्यान रखेंगे। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, जिसका नंबर है 17। अब आपके सामने मौजूद है क्वेश्चन नंबर 17 और इसका एक एक पॉइंट आपको ध्यान से देखना होगा।
सबसे पहले यहाँ लिखेंगे जनवरी एक दो हज़ार तेरह को जो मशीन यहाँ पर खरीदी जा रही है उसका ध्यान रखेंगे 2011 को खरीदी जा रही है। 2011 जनवरी खरीदी है और 2013 जुलाई को इन्होंने दूसरी मशीन खरीदी है और पहली को बेची है। तो 2011 से स्टोरी स्टार्ट है, इस बात को ध्यान रखेंगे। टू बैंक अकाउंट जब हम यहाँ लिखेंगे तो 6000 और 4000, 6000 मशीन खरीदी है और 4000 में इसमें कुछ मरम्मत वगैरह करा के उसे काम के लायक बनाया है, तो कुल मशीन दस हज़ार रुपये की हो गई। उसी वर्ष उन्होंने दूसरी मशीन भी खरीदी है, लेकिन उसकी तारीख एक जुलाई है। टू बैंक अकाउंट इस मशीन के लिए लिखेंगे और ये पाँच हज़ार रुपये की है। अब हम जब दो हज़ार ग्यारह में दिसंबर इकतीस को Depreciation लगाएंगे बाय Depreciation, तो हमारे सामने इस वक्त दो मशीनें हैं और इनका मूल लागत पर Depreciation कटेगा, यानी स्थायी किस्त पद्धति से जब भी कटेगा इनकी लागत पर इसी पर कटेगा। तो इसका एक जनवरी से इकतीस दिसंबर तक यानी छः महीने का Depreciation दस हज़ार पर दस परसेंट से एक हज़ार रुपये होगा। जब भी हम दस परसेंट काटते हैं तो एक जीरो कम कर देते हैं। इसका भी काटेंगे दस परसेंट, लेकिन जुलाई में खरीदा है, दिसंबर इकतीस को Depreciation कटेगा तो सिर्फ छः महीने का मात्र दो सौ पचास रुपये। कैसे? दस परसेंट अगर हम काटेंगे तो ये पाँच सौ हो जाएगा। अगर ये पाँच सौ होगा तो पूरे साल का होगा, छः महीने का ढाई सौ होगा। इस प्रकार से टोटल बारह सौ पचास रुपये Depreciation होते हैं। इस तारीख में जो हमारी मशीनों का बैलेंस सीडी होगा, यानी जो घटा के रकम प्राप्त होगी वह कितनी होगी, घटाने के बाद पता चलेगा कि हमारे पास अब मशीनों का जो बैलेंस है वह कितना है। तो पंद्रह हज़ार रुपये टोटल मशीनें हैं जिसको यहाँ पे ख़रीदा गया है। बारह सौ पचास रुपये इसमें से खर्च हो चुका है, तेरह हज़ार सात सौ पचास रुपये का बैलेंस बचेगा। तेरह हज़ार सात सौ पचास का बैलेंस यहाँ पर शो हो रहा है, इसको आप देखेंगे। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट ईयर दो हज़ार बारह में जनवरी एक को बैलेंस को हम ट्रांसफ़र करके लाएंगे, ब्रॉड डाउन करेंगे, टू बैलेंस बीडी करेंगे, और यही तेरह हज़ार सात सौ पचास रुपये बैलेंस आएगा। इस साल न तो किसी मशीन की खरीद हुई है, न ही किसी मशीन की बिक्री हुई है, मात्र सिर्फ मशीनों को चलाया गया है। 2012 में सिर्फ Depreciation ही लगेगा, बाई Depreciation करेंगे। जब बेचा खरीदा नहीं गया है तो मशीन को चलाया गया है। पहली मशीन जो कि दस हज़ार की है, इसका Depreciation एक हज़ार। दूसरी मशीन यह भी जनवरी से दिसंबर तक चलेगी तो पाँच सौ रुपये। यहाँ पर Depreciation पूरे पंद्रह सौ रुपये कट जाएंगे। अब बैलेंस कितना बचेगा इस तारीख में, दिसंबर इकतीस को चेक कर लेते हैं कितना बैलेंस बचेगा। टोटल तेरह हज़ार सात सौ पचास रुपये है। तेरह हज़ार सात सौ पचास में से ये पंद्रह सौ रुपये घट जाएंगे। पंद्रह सौ घट जाएंगे तो बारह हज़ार दो सौ पचास रुपये बचेंगे। अब इस बैलेंस को हम नेक्स्ट ईयर यानी दो हज़ार तेरह में जनवरी एक को ट्रांसफ़र करके लाएंगे, टू बैलेंस बीडी करेंगे। इस बात को ध्यान रखेंगे। बारह हज़ार दो सौ पचास रुपये। इस साल एक मशीन बेची और ख़रीदी भी गई है, उसको भी देखेंगे। ये जो पहली मशीन है इसको यहाँ पर इन्होंने बेच दिया है, इसको बेच दिया है और दूसरी मशीन खरीदा है। तो कब बेचा कब खरीदा एक बार और पढ़ लेते हैं, सवाल को पढ़ना ज़रूरी है। एक जुलाई 2013 को जनवरी एक 2011 वाली यानी कि ये पहली वाली मशीन दस हज़ार वाली, इसको इन्होंने बेच दिया है दो हज़ार रुपये में। उसी दिन यानी इसी एक जुलाई 2013 को ही दूसरी मशीन बारह हज़ार में प्राप्त हुई है। मेथड 2014 में बदलेगा, वह भी 15 परसेंट होगा रिटर्न डाउन से, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पर जुलाई लिखेंगे और टू बैंक अकाउंट से उस मशीन को लिखेंगे जिसको हमने ख़रीदा है बारह हज़ार में, और यहाँ पर 2013 में जुलाई एक को उस मशीन का Depreciation छः महीने का लगाएंगे जिसको हमने छः महीने चला के बेच दिया है। जितने में बेचा उसको बाई बैंक अकाउंट के नाम से लिखेंगे और जितने का घाटा हुआ उसको profit and loss account loss के नाम से लिखेंगे। अब यह देखना बहुत ज़रूरी है कि इस मशीन को बेचने से घाटा कितने का हुआ। देखिए आपके सामने स्क्रीन पर मौजूद है। इस मशीन का दाम 2011 में दस हज़ार रुपये था। बारह में हमने पूरे साल का जनवरी एक को ख़रीदा है तो पूरे साल का Depreciation एक हज़ार रुपये दस परसेंट से कटेगा। अब नौ हज़ार बैलेंस यहाँ पर बैलेंस लिख देंगे तो बचेगा। तो ये जो बैलेंस बचा है नौ हज़ार रुपये। तो 2012 का बैलेंस है, 2012 में फिर एक हज़ार रुपये Depreciation कटेगा, तो अब इसका बैलेंस 2013 में आठ हज़ार आया। तो इन्होंने 2013 में जुलाई में बेच दिया, यानी जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, छः महीने चलाया है, उसके बाद बेच दिया है। तो एक हज़ार रुपये एक साल का Depreciation होता है, मतलब कहने का ह्रास जो होता है वो एक साल का एक हज़ार होता है। तो छः महीने का कितना होगा? तो छः महीने का पाँच सौ रुपये होगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि आठ हज़ार रुपये पर अगर जब Depreciation चार्ज होगा तो वह पाँच सौ रुपये होगा, यानी एक साल की मशीन का जो Depreciation मूल लागत पे कटता है हज़ार रुपये हर वर्ष, उसका आधा पाँच सौ रुपये चार्ज होगा। अब मशीन का जो बैलेंस बचेगा यहाँ पर 2013 में साढ़े सात हज़ार रुपये बचेगा छः महीने के बाद। अगर हम साढ़े सात हज़ार से ज़्यादा में बेचेंगे तो फ़ायदा, अगर कम में बेचेंगे तो घाटा। हमने कितने में बेचा? दो हज़ार में, तो हमें नुकसान कितने का हुआ? पचपन सौ का। तो हम यहाँ से तीन चीज़ उठाएंगे, Depreciation, सेल और लॉस। इन तीनों को उठा करके यहाँ लिख देंगे, जहाँ पर यहाँ पर आप देख रहे हैं Depreciation पाँच सौ रुपये और सेल दो हज़ार रुपये, लॉस पचपन सौ रुपये। ख़त्म कहानी। अब दिसंबर इकतीस को जो मशीन हमारे पास बची है उस पर Depreciation स्थायी किस्त पद्धति से ही लगेगा। अब मशीन कौन सी बची है? ये बची है पाँच हज़ार वाली और एक ये बारह हज़ार की अभी अभी हमने ख़रीदा है। तो इसका मतलब है मशीन नंबर सेकंड और मशीन नंबर थर्ड, यही दो मशीनें बच रही हैं। तो इन दो मशीनों के बचने से Depreciation कितना होगा? तो जो पाँच हज़ार वाली ये वाली है इसका तो पाँच सौ रुपया ही होगा Depreciation. इसको अभी हमने जुलाई में ख़रीदा, तो जुलाई से दिसंबर तक जब Depreciation काटेंगे छः महीने का तो छः सौ रुपये ही आएगा। बारह हज़ार का बारह परसेंट, दस परसेंट से बारह सौ रुपया होगा, एक जीरो हटा देंगे दस परसेंट से तो बारह सौ होगा, तो छः महीने का छः सौ होगा, तो कुल Depreciation ग्यारह सौ रुपये होगा। अब हम इसका बैलेंस चेक करते हैं कि अब हमारा जो है बैलेंस आखिर कितना होगा। तो बैलेंस चेक करने पर बाई बैलेंस सी डी करके देख लेते हैं। हमारा ये जो टोटल है दोनों मशीनों का, ये चौबीस हज़ार दो सौ पचास रुपये का है, देख रहे होंगे आप। और यहाँ पर चौबीस हज़ार दो सौ पचास रुपया ही लिखेंगे। इसमें से इन्हें घटाना है, कितना घटाना है? ये हो गया पाँच दो सात आठ नौ हज़ार सौ रुपये। इसमें से नौ हज़ार सौ रुपये घटाएंगे, तो नौ हज़ार सौ रुपये घटाएंगे तो पंद्रह हज़ार एक सौ पचास रुपये बैलेंस बचेगा। अब हम जनवरी एक दो हज़ार चौदह को आ चुके हैं बैलेंस ब्रॉट डाउन करके।
पंद्रह हज़ार एक सौ पचास रुपये का बैलेंस लेके दिसंबर इकतीस दो हज़ार चौदह में जब हम Depreciation काटेंगे यहाँ पर, तो अब हम पंद्रह हज़ार एक सौ पचास पर पंद्रह परसेंट से Depreciation काटेंगे, उसी को यहाँ पर लिखेंगे, उसके बाद जो बचेगा उसको बैलेंस सीडी करेंगे। सवाल में बोला है कि दो हज़ार सोलह तक Depreciation काटते चले जाइए, तो हम पंद्रह हज़ार एक सौ पचास का पंद्रह परसेंट काटेंगे, जो आएगा उसको यहाँ लिखेंगे और पंद्रह हज़ार एक सौ पचास दोनों तरफ इक्वल लिख देंगे। अब देखते हैं कि पंद्रह हज़ार एक सौ पचास का पंद्रह परसेंट अगर काटते हैं तो आखिर Depreciation कितना आता है, तो देख लेते हैं। इस तरह से काटेंगे, आप भी देखा करिए, पॉइंटों का कभी-कभी कंफ्यूजन भी बच्चों को होता है। पंद्रह हज़ार एक सौ पचास इंटू पंद्रह बटे सौ, Depreciation काटने के लिए पहाड़ा मजबूत होना चाहिए। अब देख लीजिए, <clears throat> पहले पंद्रह की इसमें मल्टीप्लाई कर दो पूरे में, पंद्रह शून्यम शून्य हुआ, पंद्रह पंजे पिछहत्तर, पाँच हासिल सात, पंद्रह कम पंद्रह सात, बाईस की दो हासिल दो, उसके बाद पंद्रह पंजे पिछहत्तर और दो सतहत्तर के साथ हासिल सात, पंद्रह कम पंद्रह और सात बाईस, तो बाईस सौ बहत्तर रुपये पचास पैसे। इसको हम अप्रोक्स यहाँ ध्यान देंगे, ये बाईस सौ बहत्तर रुपये पचास पैसे होता है। अगर आप इसमें पॉइंटों का चक्कर हटाना चाहते हैं तो पॉइंट अगर यहाँ पाँच है या पाँच से ज़्यादा है तो इसको हम बढ़ा देते हैं, इसे हम बाईस सौ तिहत्तर रुपये लिखेंगे। इससे क्या होगा, हम पॉइंटों से बच जाएंगे। यहाँ पर बाईस सौ तिहत्तर रुपये लिख दीजिए, उसके बाद घटा के जो बैलेंस आता है यहाँ पर लिख देंगे। सात तीन दस, सात सात चौदह और एक पंद्रह, और यहाँ पर होगा नौ दो ग्यारह, आठ दो दस एक ग्यारह, आठ आएगा। और इसके बाद होता है यहाँ पे दो और दो दो चार, एक पाँच एक, ये बारह हज़ार आठ सौ सतहत्तर रुपये। अब इस बैलेंस के साथ ही हम दो हज़ार पंद्रह में एंट्री करेंगे। अब हम पहुंचते हैं दो हज़ार पंद्रह में बारह हज़ार आठ सौ सतहत्तर रुपये के साथ में। तो यहाँ पर पहुँचेंगे दो हज़ार पंद्रह जनवरी first, to balance brought down करेंगे बारह हज़ार आठ सौ सतहत्तर रुपये। और दो हज़ार पंद्रह में दिसंबर इकतीस को जब Depreciation कटेगा इसी पर पंद्रह प्रतिशत कटेगा, यानी कि बारह हज़ार आठ सौ सतहत्तर गुणा पंद्रह बटे सौ। इसका Depreciation अगर हम पंद्रह परसेंट काटेंगे तो उन्नीस सौ इकतीस पॉइंट पाँच आएगा, यानी उन्नीस सौ इकतीस पॉइंट पाँच तो उसको हम बत्तीस कर सकते हैं, इकतीस पर भी रोक सकते हैं। अगर अप्रोक्स करना चाहें तो इसको बत्तीस कर देंगे। इसके बाद इसका बैलेंसिंग करेंगे और देखेंगे इकतीस दिसंबर को इसका क्या बैलेंस प्राप्त होता है। तो दोनों तरफ अब तो कोई मशीन खरीदी नहीं जा रही है, सिर्फ बैलेंसिंग हमें पंद्रह परसेंट Depreciation काट के पता लगाना होगा कि कितना रुपया आएगा। तो इसमें से बारह हज़ार आठ सौ सतहत्तर रुपये में से अगर हम उन्नीस सौ बत्तीस रुपये को घटाते हैं तो दस हज़ार नौ सौ पैंतालीस रुपये आएगा। अब इस बैलेंस को हम नेक्स्ट ईयर दो हज़ार सोलह, ये लास्ट ईयर है, यहाँ तक हमें लेके Depreciation काटने को कहा गया है कि मशीन का खाता यहाँ तक बनाइए। तो दस हज़ार नौ सौ पैंतालीस रुपये पर हम दो हज़ार सोलह में दिसंबर इकतीस में जब Depreciation काटेंगे तो देखेंगे कितना रुपया है, इसका पंद्रह बटे सौ करेंगे तो सोलह सौ इकतालीस रुपये पिछहत्तर पैसे यानी सोलह सौ बयालीस रुपये लिखेंगे लगभग। इसके बाद हम बैलेंसिंग कर देंगे और चेक करेंगे कि मशीन का कितना बैलेंस प्राप्त हुआ है। यहाँ पर टोटल करेंगे दस हज़ार नौ सौ पैंतालीस रुपये में से सोलह सौ बयालीस रुपये घटा दिया जाएगा, तीन जीरो तीन नौ, नौ हज़ार तीन सौ तीन रुपये हमारा आंसर है। तो यहाँ पर आपने देखा हमने यहाँ दो जगह अप्रोक्स भी किया है। यहाँ पर नौ उन्नीस सौ इकतीस पॉइंट पाँच था तो यहाँ पर सोलह सौ इकतालीस पॉइंट पिछहत्तर था, तो यहाँ पर हमने एक रुपये यानी पचास पैसे का हेर फेर किया है, तो उसकी वजह से यहाँ पर नौ हज़ार तीन सौ तीन या नौ हज़ार तीन सौ चार यही आंसर आ सकता है। और मशीन को जो हमने लॉस निकाला था वह पचपन सौ रुपये का लॉस था। यहाँ पर जो वर्किंग हुई थी पचपन सौ रुपये का लॉस था। तो अब हम इसको मैच करते हैं, बुक में देखते हैं क्या लिखा गया है। पहले हम सवाल आपको एक बार और रिपीट कर देते हैं। स्टार्टिंग से यहाँ से शुरू हुआ था क्वेश्चन।
आप देखेंगे यहाँ पर स्टार्टिंग हुई थी यहाँ से, पहली मशीन खरीदी गई, जुलाई में दूसरी खरीदी गई, ये जनवरी में खरीदी है पूरे साल का, और इसका छः महीने का Depreciation, कुल Depreciation बारह सौ पचास, बैलेंस आ गया। इस बैलेंस को हमने यहाँ ट्रांसफ़र किया, यहाँ कोई मशीन खरीदी बेची नहीं गई, दोनों मशीनों का एक एक साल का Depreciation, इसका एक हज़ार, इसका पाँच सौ लगा दिया गया। उसके बाद बैलेंस बारह हज़ार दो सौ पचास आया। इसको लेके हम यहाँ पर आ गए और यहाँ पर एक मशीन और ख़रीदी गई बारह हज़ार की जुलाई में, लेकिन उसी के साथ ही एक मशीन ये दस हज़ार वाली बेच दी गई। तो लॉस निकालने का तरीका होता है कि मशीन के विक्रय मूल्य में जो हमारा विक्रय मूल्य होता है, हम चेक करते हैं कि मशीन को जब से ख़रीदा है तब से लेके, यानी जब तक बेच न दिया जाए तब तक Depreciation घटाएंगे, उसके बाद सेल घटाएंगे और जो बचेगा लॉस होगा। दस हज़ार में से एक Depreciation ये घट गया, एक ये घट गया और एक ये पाँच सौ घट गया, कुल मिला के ढाई हज़ार रुपये घट गए। तो इसका दाम साढ़े सात हज़ार रुपये बचा। उसके बाद हमने इसको दो हज़ार में बेच दिया तो हमें पचपन सौ का लॉस हो गया। हम ऐसे भी समझ सकते हैं बिना वर्किंग के भी। वर्किंग तो हमने बताया स्पेशली ताकि आपको कभी ज़रूरत हो कुछ और निकालने के लिए तो आप ऐसे निकालो। जिस मशीन को बेचें, दस हज़ार रुपये की मशीन बेचा है तो पहले साल का Depreciation, फिर उसके अगले साल का, फिर बेचने वाली तारीख को Depreciation, उसके बाद सेल घटा देंगे, जो बचेगा लॉस बचेगा। इस तरह से हम इसको लिखते हैं। यहाँ पर जो मशीन खरीदी है उसका Depreciation छः सौ रुपये छः महीने का, जुलाई से दिसंबर तक का, और एक मशीन ये बारह पाँच हज़ार वाली है, इसका Depreciation पाँच सौ रुपये पूरे साल का, ये तो अभी चली रही है। दूसरी वाली ग्यारह सौ, बैलेंस आया पंद्रह एक सौ पचास, इसको लेकर हम अगली साल आएंगे। और इस पर अब यहाँ मेथड बदल गया, अब पंद्रह परसेंट हो गया, वह भी क्रमागत मेथड से। क्रमागत मतलब जो बैलेंस बीडी करके बैलेंस आया है इसी पे ही Depreciation कटेगा, ना कि पिछले मूल्यों पर। तो इसकी लागत मूल्यों से कोई मतलब नहीं है, बैलेंस बीडी के मूल्य से मतलब है, तो इसी पर ही पंद्रह परसेंट कटेगा तो बाईस सौ तिहत्तर रुपये आएगा, घटाने पर बारह आठ सौ सतहत्तर रुपये आता है। इस बात को ध्यान देंगे। और इसके बाद बारह आठ सौ सतहत्तर को लेकर के हम यहाँ पहुँचते हैं दो हज़ार पंद्रह में, इसका पंद्रह परसेंट उन्नीस सौ बत्तीस रुपये आएगा Depreciation, घटा के दस हज़ार नौ सौ पैंतालीस आएगा। इसको लास्ट ईयर पहुँच जाएंगे, इसका दस परसेंट पंद्रह परसेंट सोलह सौ बयालीस रुपये और घटाने पे नौ हज़ार तीन सौ तीन रुपये का बैलेंस प्राप्त होता है। और इसका आंसर चेक करने पर यहाँ पर इसका आंसर लिखा है दो हज़ार सोलह के अंत में नौ हज़ार तीन सौ चार रुपये का और विक्रय पर हानि पचपन सौ रुपये का दे रखा। मैंने कहा था आपको एक, एक रुपये का आगे पीछे होगा क्योंकि हमने अप्रोक्स किया था। तो नौ हज़ार तीन सौ चार या नौ हज़ार तीन सौ तीन, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है एक रुपये का अप्रोक्सीमेशन में। और इस प्रकार से हमारा सवाल हो गया फिनिश। तो आपने देखा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर किस प्रकार से सत्रहवां क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है।
आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर सामने है। रीना लिमिटेड ने 1 जनवरी 2013 को एक पुरानी मशीन साठ हज़ार रुपये में क्रय की तथा उसी समय चालीस हज़ार रुपये उसकी मरम्मत पर व्यय किए। पुनः 1 जुलाई 2013 यानी उसी साल इस कंपनी ने पचास हज़ार रुपये की एक अन्य मशीन फिर क्रय की। 1 जनवरी 2013 को क्रय की गई मशीन को, यानी कि ये वाली मशीन जो 1 लाख की है, उसको 1 जुलाई 2015 को बीस हज़ार रुपये में बेच दिया गया। 1 अक्टूबर 2015 को पुनः कंपनी ने एक नई मशीन 1 लाख रुपए में क्रय की तथा बीस हज़ार रुपये उसकी स्थापना में व्यय किए, यानी कि एक लाख बीस हज़ार रुपये की मशीन क्रय की गई। कंपनी अपनी संपत्तियों पर प्रत्येक वर्ष 31 दिसंबर को ह्रास लगाती है। प्रारंभ में मूल लागत का 10% प्रति वर्ष की दर से ह्रास लगाया जाता था, जिसे 2016 से बदल दिया गया और 20% प्रतिवर्ष की दर से क्रमागत ह्रास पद्धति के अंतर्गत ह्रास की व्यवस्था की गई। वर्ष 2013 से 2016 तक मशीन खाता बनाइए। रीना लिमिटेड अपने खाते 31 दिसंबर को बंद करती है, यानी जनवरी से दिसंबर इनका अकाउंट चलता है। ध्यान देने वाली बात यह है कि जो पहली मशीन खरीदी है 2013 जनवरी में खरीदी है, जिसकी कीमत साठ हज़ार और प्लस ये चालीस हज़ार भी है एक लाख रुपए। फिर उन्होंने उसी वर्ष जुलाई में पचास हज़ार रुपये की दूसरी मशीन खरीदी, यानी 2013 में दो मशीनें खरीदी गई। 1 जनवरी 2013 को जो क्रय की गई थी पहली मशीन, उसको जुलाई 1 2015 को बीस हज़ार रुपये में बेच दिया गया। और 2015 में ही इन्होंने दोबारा जब खरीदा तो जुलाई में न खरीद के ठीक तीन महीने बाद 1 अक्टूबर को खरीदा है, जो कि एक लाख बीस हज़ार रुपये की है। Depreciation मूल लागत का 10% लगता है, जो कि शुरू से लगेगा, लेकिन 2016 में इसे बदल करके 20% प्रति वर्ष की दर से क्रमागत के रूप में डाल दिया जाएगा। तो हमें ध्यान रखना है कि मेथड कब बदल रहा है, 2016 में बदल रहा है। तो जब हम यहाँ पर सवाल बनाना शुरू करेंगे तो सबसे पहले देखेंगे यहाँ पर स्टार्टिंग जो होगी हमारी मशीन के मामले में, सबसे पहले यहाँ पर हम जनवरी 1, दो हज़ार तेरह लिखेंगे और टू बैंक अकाउंट जब लिखा जाएगा तो जो पहली मशीन है उसकी कीमत साठ हज़ार और चालीस हज़ार मिलके एक लाख रुपए होगी। और उसी साल इन्होंने कहा एक मशीन और खरीदी है जो कि जुलाई में खरीदी है, तो उसकी डेट यहाँ पर जुलाई में डालेंगे, जिसकी कीमत पचास हज़ार रुपये की है। इस प्रकार से एक ही वर्ष में दो मशीनें आती हैं। दो हज़ार तेरह दिसंबर इकतीस को जब हम यहाँ Depreciation काटेंगे तो मूल लागत पर काटेंगे, यानी इसके मूल्य पर ही कटेगा हमेशा, जब तक मूल लागत यानी फिक्स इंस्टॉलमेंट मेथड है ये। तो यहाँ पर पहली मशीन और दूसरी मशीन दोनों पर Depreciation का जो समय है, जो अवधि है, वह एक जनवरी से दिसंबर इकतीस तक, इसका तो पूरे साल का है दस हज़ार रुपये लगेगा। लेकिन जो दूसरी मशीन है ये पचास हज़ार वाली, इसको जुलाई में खरीदा है, दिसंबर इकतीस तक चलाएंगे छः महीने, तो पचास हज़ार का दस परसेंट पाँच हज़ार होगा, लेकिन छः महीने का ढाई हज़ार ही होगा। तो इस प्रकार से इसका Depreciation बारह हज़ार पाँच सौ रुपये ही होगा। तो ये ध्यान रखेंगे, Depreciation बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। और अब हम बैलेंसिंग करेंगे, ये जानने की कोशिश करेंगे कि डेढ़ लाख में से Depreciation घटाने के बाद कितना बैलेंस बचेगा। तो डेढ़ लाख रुपए दोनों तरफ लिखेंगे और दिसंबर इकतीस को बाई बैलेंस सीडी जब करने का समय होगा तो एक लाख पचास हज़ार में से बारह हज़ार पाँच सौ घटा देंगे तो एक लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये बैलेंस बचेगा। ये पहला साल कंप्लीट हुआ। दो हज़ार चौदह जनवरी फर्स्ट को हम टू बैलेंस ब्रॉट डाउन करेंगे। बैलेंस ब्रॉट डाउन जब किया जाएगा तो यही एक लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये बैलेंस आएगा। दो हज़ार चौदह में किसी प्रकार की मशीन न ही खरीदी गई है और न ही बेची गई है, तो दो हज़ार चौदह में सिर्फ मशीनों को चलाया गया है और Depreciation लगाया गया है, यही ध्यान रखेंगे और Depreciation यहाँ चार्ज करेंगे।
दस इसका जो है एक लाख वाली मशीन का भी दस परसेंट काटेंगे, दस हज़ार रुपये, और पाँच जो है पचास हज़ार वाली इसका भी दस परसेंट काटेंगे तो ये पाँच हज़ार आएगा। दोनों का Depreciation पंद्रह हज़ार रुपये होगा। अब यहाँ पर हम बैलेंस करेंगे और देखेंगे हमारा बैलेंस सीडी यानी जो कैरी डाउन होने वाला बैलेंस है वह कितना है। एक लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ दोनों तरफ लिखेंगे, इधर भी और इधर भी। इसमें से पंद्रह हज़ार घटा देंगे तो एक लाख बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये का बैलेंस बचेगा। इसको हम यहाँ लाएंगे दो हज़ार पंद्रह जनवरी first to balance brought down किया जाएगा एक लाख बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये। यहाँ पर क्वेश्चन में पहली मशीन एक लाख वाली को बेच दिया गया है। कब बेचा गया है, डेट देखिए। यहाँ पर एक जनवरी 2013 को क्रय की गई मशीन को एक जुलाई 2015 को बीस हज़ार में बेचा गया है। तो अब हम यहाँ पर जुलाई एक दो हज़ार पंद्रह बाई Depreciation, क्योंकि हम छः महीने इसको चला के बेचेंगे तो पहले मशीन घिसेगी बाद में बिकेगी, तो हम इसका लॉस निकालने की कोशिश करेंगे। ये मशीन एक लाख रुपए की 2013 में थी, पहले साल जनवरी में ख़रीदा है तो पूरे साल का Depreciation दस हज़ार कटेगा। फिर अगली साल 2014 में भी दस हज़ार कटेगा क्योंकि मूल लागत पे चल रहा है, इसी पे ही कटेगा हर बार। अब आ गए हम 2015 में, जुलाई में बेचा है तो सिक्स मंथ का Depreciation दस हज़ार के बजाय पाँच हज़ार ही लगेगा। अब मशीन का दाम पिछहत्तर हज़ार रुपये हो गया। अगर पिछहत्तर हज़ार से ज़्यादा में बेचेंगे तभी फ़ायदा होगा, लेकिन इन्होंने कितने में बेचा, मात्र बीस हज़ार में, तो घाटा कितने का हुआ, पचपन हज़ार रुपये का। तो यहाँ से हम तीन चीज़ उठाएंगे, एक तो ये Depreciation, सेल और लॉस, तीनों को उठा के यहाँ पे लिख देंगे। बाई Depreciation, ध्यान से देखेंगे, Depreciation तो पाँच हज़ार रुपये लिखेंगे। बाई बैंक अकाउंट फिर इसको हम सेल करेंगे, सेल करेंगे तो बीस हज़ार रुपये ही मिलेगा। और उसके बाद जो घाटा होगा profit and loss account bracket में लॉस लिखेंगे और वो होगा पचपन हज़ार का। अब दिसंबर इकतीस को देखेंगे कि क्या हुआ, किस मशीन का Depreciation लगेगा। तो जब हम यहाँ Depreciation लगाएंगे तो सवाल में लिखा है कि एक अक्टूबर 2015 को एक मशीन और खरीदी है और उस मशीन की जो कीमत है।
वह एक लाख बीस हज़ार है। यहाँ देखेंगे तो यहाँ पर बोला इन्होंने कि एक जुलाई को जब 2015 को मशीन बेची तो एक अक्टूबर 2015 को पुनः एक नई मशीन एक लाख में ख़रीदा है और बीस हज़ार रुपये उसकी स्थापना में लगाए हैं। तो एक लाख बीस हज़ार की मशीन हो गई। तो यहाँ पर हम एक लाख बीस हज़ार ही लिखेंगे। अब जो Depreciation कटेगा, अभी मूल लागत वाला ही मेथड चल रहा है। हमारी पहली मशीन तो समाप्त हो गई, अब दूसरी मशीन और तीसरी मशीन का Depreciation कटेगा। तो पहली मशीन यहाँ पर एक लाख की थी, वो ख़त्म हो गई, पचास हज़ार वाली बची है और ये एक लाख बीस हज़ार वाली। तो जो पचास हज़ार वाली है वह दूसरी मशीन है, तो उसका दस परसेंट से पाँच हज़ार ही Depreciation आएगा। लेकिन अभी अभी जो हमने इसको ख़रीदा है, इसे ख़रीदा है एक लाख बीस हज़ार का, तो इस पर भी दस परसेंट से Depreciation लगेगा। लेकिन हमने इसको चलाया है अक्टूबर से दिसंबर तक, तीन महीने, तो तीन महीने का Depreciation तीन हज़ार रुपये आएगा। कैसे आएगा? एक लाख बीस हज़ार इंटू दस बटे सौ इंटू तीन बटे बारह, तीन हज़ार आएगा। टोटल Depreciation आठ हज़ार हो गया। अब हम इसका बैलेंसिंग करेंगे और देखेंगे हमारा बैलेंस कितना प्राप्त हुआ। टोटल हो गया ये दो लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपये। इसको हम दोनों तरफ लिखेंगे और हम इसमें से ये अस्सी और आठ, ये अट्ठासी हज़ार रुपये इसमें से घटा देंगे। दो लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ में से अट्ठासी हज़ार रुपये घटा दिए जाएंगे। इनको घटाने के बाद जो रकम प्राप्त होगी वही हमारा बैलेंस होगा। दो लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ माइनस अट्ठासी हज़ार, तो चेक करने पर पता चलता है बारह में से आठ गए चार, यहाँ तेरह में से आठ गए पाँच और एक, एक लाख चौवन हज़ार पाँच सौ रुपये बैलेंस बचता है। इसको हम यहाँ रखेंगे। अब हम इस बैलेंस को लेकर के नेक्स्ट ईयर 2016 जनवरी फर्स्ट पहुँचेंगे। ये हमारा लास्ट मंथ मतलब लास्ट ईयर है। एक लाख चौवन हज़ार पाँच सौ के साथ हम आ चुके हैं। 2016 दिसंबर 31 को जब हम इसका Depreciation काटेंगे तो ध्यान रखेंगे अब Depreciation 20% हो गया है। तो अगर एक लाख चौवन हज़ार पाँच सौ का Depreciation बीस परसेंट से काटेंगे तो एक लाख चौवन हज़ार पाँच सौ गुणा बीस बटे सौ, तो इस अगर मान लें काटेंगे तो हमें तीस हज़ार नौ सौ रुपये Depreciation आएगा। <clears throat> तीस हज़ार नौ सौ रुपये। जैसे एक लाख चौवन हज़ार पाँच सौ है, गुणा बीस बटे सौ करेंगे, जीरो जीरो काट देंगे। अब इनकी मल्टीप्लाइकेशन दो से कर देंगे तो ये हो जाएगा साढ़े चार सौ है और ये पंद्रह हज़ार है, पंद्रह दूनी तीस, तीस हज़ार हो गया और साढ़े चार सौ को दो से करेंगे नौ सौ, ये तीस हज़ार नौ सौ हो गया। अब एक लाख चौवन हज़ार पाँच सौ में से तीस हज़ार नौ सौ घटा दीजिए तो बैलेंस जो बचेगा वो बचेगा एक लाख तेईस हज़ार छः सौ। तो यहाँ पर हमारा जो बाई बैलेंस सी डी होगा इकतीस दिसंबर का, वह होगा एक लाख तेईस हज़ार छः सौ। दोनों तरफ एक लाख चौवन हज़ार पाँच सौ इक्वल लिख देंगे और बैलेंस भी हमारा आ चुका है। तो आपने देखा ये सवाल बहुत ही अच्छी तरीके से स्टेप बाय स्टेप इसको हमने बाकायदे बनाया और आपको दिखाया। कहीं कोई भी दिक्कत होती है आप फौरन अपने कमेंट में ज़रूर बताइए और यह भी दिखाइए, बताइए कि आपको क्या चीज़ इसमें समझ में नहीं आया। स्टेप बाय स्टेप इस मशीन को डेप्रिसिएट किया गया और इसका सॉल्यूशन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। आइए लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। यहाँ पर है आबासा लिमिटेड ने जनवरी दो हज़ार ग्यारह को एक पुरानी मशीन इन्होंने तीस हज़ार रुपये में क्रय की। ध्यान रखेंगे ये जो जनवरी की तारीख है यह बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इन्होंने जनवरी में ख़रीदा है तो इसका मतलब इसका Depreciation पूरे बारह महीने का दिसंबर इकतीस तक लगेगा। ये मशीन पुरानी है तीस हज़ार रुपये की, लेकिन इसको नया बना दिया इन्होंने बीस हज़ार रुपये खर्च करके, अब ये पचास हज़ार रुपये की मशीन हो गई। उसी वर्ष एक जुलाई दो हज़ार ग्यारह को जुलाई में, ये जनवरी में और ये जुलाई में दूसरी मशीन पच्चीस हज़ार रुपये में खरीदी है। एक जुलाई दो हज़ार तेरह को, यानी ग्यारह और बारह के बाद तेरह में पहली मशीन अप्रचलित हो गई, यानी बेकार हुई और ये चलन से बाहर हो गई, जिसकी वजह से दस हज़ार रुपये में बेच दी गई। परंतु तुरंत ही उन्होंने एक साठ हज़ार रुपये की मशीन खरीद ली। प्रतिवर्ष संपत्ति पर इकतीस दिसंबर को दस प्रतिशत ह्रास करने की व्यवस्था थी। कंपनी ने 2014 में, यानी कि कंपनी ने 2014 में ह्रास की इस पद्धति को बदलने का निश्चय किया और ह्रासित शेष पद्धति पर 15 प्रतिशत ह्रास काटने की व्यवस्था की। 2011 से 2014 तक मशीन खाता कंपनी की बहियों में दिखाइए। इससे पहले का प्रॉब्लम क्वेश्चन नंबर 18 था, जिसका आंसर एक लाख तेईस हज़ार छः सौ रुपये आपको हमने दिखाया नहीं था। यहाँ पर ये मौजूद है, जिसको हमने सॉल्व करके आपको दिखा दिया था।
तो आइए अब सोल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर 19। ध्यान रखेंगे, पहली मशीन जनवरी 11 को पचास हज़ार रुपये की, दूसरी मशीन जुलाई 11 को पच्चीस हज़ार रुपये की। बेचने की तारीख इस पहली मशीन की जुलाई 13 में है, जो कि दस हज़ार में है, परंतु सेम डेट में साठ हज़ार की मशीन खरीदी गई है और Depreciation मूल लागत पर दस परसेंट कटेगा, जबकि 2014 में इस पद्धति को बदल करके पंद्रह परसेंट क्रमागत शेष पद्धति अपना ली गई है। तो चलिए शुरू करते हैं इसको एक एक करके, इसका पॉइंट आप ध्यान रखेंगे। यहाँ पर हम लिखेंगे सबसे पहले नंबर पे जनवरी एक दो हज़ार ग्यारह टू बैंक अकाउंट, पहली मशीन पचास हज़ार रुपये की और जुलाई 2011 में उसी साल इन्होंने एक मशीन और ख़रीदी है। उस मशीन की कीमत पच्चीस हज़ार रुपये है, जो कि मैंने पढ़ के आपको सुना दिया है। 2011 दिसंबर 31 को Depreciation चार्ज होता है 10% प्रति वर्ष के हिसाब से। तो पहली मशीन और दूसरी मशीन, इसका पूरे साल का Depreciation कटेगा क्योंकि ये जनवरी में खरीदी है। तो पचास हज़ार का दस परसेंट पाँच हज़ार रुपये हुआ, लेकिन इसका छः महीने का Depreciation बारह सौ पचास रुपये होगा, यानी पच्चीस हज़ार गुणा दस बटे सौ गुणा छः बटे बारह करेंगे। दिसंबर इकतीस को जब हम बैलेंस करेंगे, चेक करेंगे हमारा कितना बैलेंस मशीन का हुआ है, तो यह जानने के लिए हमें टोटल मशीनों के लागत में से पिछहत्तर हज़ार की मशीन हो चुकी है। पिछहत्तर हज़ार की मशीन में से हमें ये छः हज़ार दो सौ पचास रुपये घटाने होंगे। तो जो यहाँ बैलेंस आएगा वही बैलेंस हम अगले वर्ष ट्रांसफ़र करेंगे। अड़सठ हज़ार सात सौ पचास रुपये का बैलेंस यहाँ पर आएगा। पिछहत्तर माइनस छः हज़ार दो सौ पचास तो अड़सठ हज़ार सात सौ पचास आएगा। इसको हम लेके नेक्स्ट ईयर यानी कि 2012 में आएंगे। 2012 जनवरी फर्स्ट को आएंगे। यहाँ पर मशीनों का कुछ भी नहीं हुआ है, मतलब मशीनें सिर्फ चली हैं लेकिन कोई नई मशीन नहीं आई है, न ही बेची गई है, कुछ नहीं हुआ है। 2012 दिसंबर 31 को साफ सुथरा क्लियर है, यानी दोनों मशीनें आराम से चलाई गई हैं, इनसे प्रोडक्शन लिया गया है और इनका Depreciation कटेगा, इसी पर कटेगा पूरे साल का, क्योंकि जनवरी से दिसंबर 31 तक ये दोनों मशीनें चलेंगी। इनका 10% Depreciation हम काटेंगे पचास हज़ार का पाँच हज़ार, पच्चीस हज़ार का पच्चीस सौ, कुल मिला के साढ़े सात हज़ार रुपये Depreciation आएगा। और इस वर्ष जो बैलेंसिंग होगा वह बैलेंस सीडी चेक करेंगे कितना होगा, घटाने के बाद पता चलेगा कितना बैलेंस इनका बच रहा है। अड़सठ हज़ार रुपये, ओहो अड़सठ हज़ार सात सौ पचास है, यहाँ हमने गलती कर दी। अड़सठ हज़ार सात सौ पचास यहाँ लाएंगे और अड़सठ हज़ार सात सौ पचास यहाँ लिखेंगे, यहाँ अड़सठ हज़ार सात सौ पचास होगा, इसमें से पिछहत्तर सौ रुपये माइनस होंगे तो यहाँ जो बैलेंस बचेगा वो बचेगा पाँच दो सात और सात और एक आठ, इकसठ हज़ार दो सौ पचास रुपये। अब हम आगे बढ़ते हैं, दो हज़ार तेरह जनवरी फर्स्ट को बैलेंस ब्रॉट डाउन करेंगे इकसठ हज़ार दो सौ पचास रुपये। इस वर्ष एक मशीन खरीदी भी है और बेची गई है, ध्यान देंगे यहाँ पर। यहाँ पर कहा गया है कि एक जुलाई दो हज़ार तेरह को पहली मशीन बेकार हो गई, उसे दस हज़ार में बेचा गया। उसी तिथि को साठ हज़ार में एक मशीन खरीदी गई है। दो हज़ार चौदह में मेथड बदला है, इस बात को ध्यान रखना होगा। तो यहाँ पर जो मशीन हमने बेचा है, पहले बेचने वाली वर्किंग चेक कर लेते हैं। जब बेचने वाली वर्किंग करते हैं तो उसकी कीमत पहली मशीन की पचास हज़ार है। पहले साल Depreciation कटा दस हज़ार, अब मशीन की कीमत बची पैंतालीस हज़ार, फिर पाँच हज़ार कटेगा मूल लागत पर, अब चालीस बचा। चालीस हज़ार जुलाई में बेचा है तो छः महीने के Depreciation पच्चीस सौ रुपये कटेगा। अब मशीन की कीमत है सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये। अब इसको दस हज़ार में बेचा गया तो सत्ताईस हज़ार पाँच सौ का लॉस हो गया। तो यहाँ पर हम तीन चीज़ डालते हैं, पहला ये Depreciation, ये सेल और ये लॉस। एक एक करके यहाँ पर लिख देंगे कितने रुपए का, कितने रुपए का कौन कौन सा अमाउंट आएगा। सबसे पहले तो यहाँ डालेंगे दो हज़ार तेरह जुलाई फर्स्ट बाय Depreciation, इस तारीख को ये मशीन का Depreciation कटेगा पच्चीस सौ रुपये। पचास हज़ार वाली जिसको हम बेच रहे हैं पहली मशीन को, यानी इस मशीन को हम बेच रहे हैं, इसका छः महीने का Depreciation. और उसके बाद इसका बैंक अकाउंट से हम लिख देंगे सेल कितने का हुआ, और ये सेल हुआ मात्र दस हज़ार रुपये का। और फिर हम इसके नीचे लिखेंगे इसका loss, profit and loss account bracket में लिख दीजिए लॉस, और ये है सत्ताईस हज़ार पाँच सौ का। अब दिसंबर इकतीस को बाई Depreciation जब लिखा जाएगा तो जो मशीनें बच रही हैं उनका Depreciation, इसी दौरान जुलाई एक को एक मशीन खरीदी भी गई है। अब वो कितने में खरीदी गई है, इसको मैंने आपको पढ़ के सुना दिया था कि यह मशीन साठ हज़ार रुपये में खरीदी गई है। यहाँ लिख दीजिए साठ हज़ार। अब जब Depreciation काटेंगे तो पहली मशीन तो ख़त्म हो गई, दूसरी मशीन है और ये तीसरी मशीन है। तो दूसरी मशीन की कीमत ये रही पच्चीस हज़ार, इसका Depreciation पूरे साल का हम यहाँ पर डालेंगे दूसरी मशीन और पच्चीस सौ रुपये। अभी मेथड नहीं बदला है, इस बात का ध्यान रखेंगे। तीसरी मशीन ये जो काटी है हमने घटाया मतलब लिखा है, इसका दस परसेंट छः महीने का तीन हज़ार रुपये, कुल मिला के पचपन सौ रुपये Depreciation हो गया। अब बैलेंस ब्रॉड डाउन करेंगे और देखेंगे कितना बैलेंस हमारा बचा है जिसको हम अगले साल ट्रांसफ़र करेंगे। ये हमारे पास एक लाख इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये का बैलेंस मतलब टोटल है एक लाख इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये। इसमें से हमें इन्हें घटाना है। ये कितना है? ये है चालीस हज़ार रुपये। चालीस और पाँच पैंतालीस हज़ार पाँच सौ रुपये घटाना है, यानी पैंतालीस हज़ार पाँच सौ रुपये एक लाख इक्कीस हज़ार में पाँच सौ में से दो सौ पचास में से घटाने हैं। एक लाख इक्कीस दो सौ पचास माइनस ये दोनों मिलके हो गए तीस दस चालीस पाँच पैंतालीस हज़ार पाँच सौ रुपये। हमारा बैलेंस आ गया सात, दस में से पाँच गए पाँच और यहाँ बचेगा ग्यारह, सात पिछहत्तर हज़ार सात सौ पचास रुपये। हम बैलेंस लिख देंगे पिछहत्तर हज़ार सात सौ पचास रुपये। अब इस बैलेंस के साथ ही हम यहाँ पर पहुँचेंगे दो हज़ार चौदह जनवरी first. To balance brought down करेंगे और पिछहत्तर हज़ार सात सौ पचास रुपये लिखेंगे। और यहाँ पर दिसंबर इकतीस दो हज़ार चौदह को इसका Depreciation काटा जाएगा। अब हम पिछहत्तर हज़ार सात सौ पचास का जब Depreciation पंद्रह परसेंट काटेंगे तो यहाँ पर जो बैलेंस आएगा ग्यारह हज़ार तीन सौ बासठ पॉइंट पाँच आएगा। तो हम ग्यारह हज़ार तीन सौ तिरसठ लिख देंगे सीधा। पॉइंटों का चक्कर मत चलाइएगा, नहीं तो सवाल में बहुत घपला हो जाएगा, ये बात ध्यान रखेंगे। उसके बाद बैलेंस सीडी करेंगे। 2014 में कितना बैलेंस होगा, पिछहत्तर हज़ार सात सौ पचास रुपये दोनों तरफ लिखेंगे और इसको घटाने के बाद ग्यारह हज़ार तीन सौ तिरसठ रुपये को हम घटाएंगे तो चौंसठ हज़ार तीन सौ सत्तासी रुपये का बैलेंस आता है दिसंबर इकतीस दो हज़ार चौदह को। लेकिन सवाल में थोड़ी सी कंफ्यूजन दे रखा है। यहाँ पर लिखा है कंपनी ने 2014 में ह्रास की पद्धति को बदल दिया, हमने भी बदल दिया। अब हम 2014 में 15 परसेंट काटेंगे, वह भी पिछहत्तर हज़ार सात सौ पचास पर। वो तो सही है, लेकिन यहाँ पर जो ह्रास का बैलेंस ये दिया है 2014 का ये बैलेंस नहीं है, ये 2016 में बैलेंस आएगा। किताब में थोड़ी सी मिसप्रिंटिंग हुई है, 11 से 16 तक ये बनाया जाएगा, तब इसका आंसर 2016 में छियालीस हज़ार पाँच सौ उन्नीस पॉइंट सत्तानवे या छियालीस हज़ार पाँच सौ बीस ही मान लीजिए, सत्तानवे पैसे एक रुपया के बराबर होता है। मशीन पर लॉस सत्ताईस हज़ार पाँच सौ है, ये हमारा सही है। अब हमें ये बैलेंस चेक करना है छियालीस हज़ार पाँच सौ बीस रुपये के जो आसपास आ रहा है। अब हम चौंसठ हज़ार तीन सौ सत्तासी रुपये पर बैलेंस को लेके पहुँचे हैं 2014 में। अब हम पहुँचते हैं 2014 के बाद 2015 में। यहाँ लिखेंगे 2015 जनवरी first, to balance brought down करेंगे। पुरानी किताबों में 2016 तक ही है, इन्होंने यहाँ पर थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया है। चौंसठ हज़ार तीन सौ सत्तासी रुपये को हम यहाँ लाएंगे और 2015 दिसंबर 31 में जब हम इसका Depreciation यहाँ पर काटेंगे तो देखेंगे इसका 15 परसेंट काटेंगे इसी का, तो नौ हज़ार छः सौ अट्ठावन रुपये आएगा। उसी तरीके से चौंसठ हज़ार तीन सौ सत्तासी गुणा पंद्रह बटे सौ करके ही आएगा। और दिसंबर इकतीस को जब हम इसका बैलेंस सीडी करेंगे यानी कैरी डाउन करेंगे तो हमारा बैलेंस 2015 में चौंसठ हज़ार तीन सौ सत्तासी दोनों तरफ लिखा जाएगा और उसमें से नौ हज़ार छः सौ अट्ठावन रुपये को घटाएंगे तो जो बैलेंस आएगा चौवन हज़ार सात सौ उनतीस रुपये आएगा। इसको लेकर के हम 2016, ये लास्ट ईयर है, जनवरी फर्स्ट को इस बैलेंस को लेकर पहुंचेंगे और यहाँ पर मशीन के बैलेंस का और Depreciation सिस्टम का समापन होगा। 2016 दिसंबर 31 बाई Depreciation जब हम यहाँ लिखेंगे तो इस पर Depreciation काटेंगे चौवन हज़ार सात सौ उनतीस रुपये पर, तो आठ हज़ार दो सौ नौ रुपये इसका पंद्रह परसेंट काट के आएगा। फिर हम बैलेंसिंग करेंगे बाई बैलेंस सीडी, तो यहाँ पर देखेंगे तो हमारा बैलेंस जो बुक का बैलेंस है उसके अकॉर्डिंग मैच करेगा। चौवन हज़ार सात सौ उनतीस दोनों तरफ लिखेंगे, इसमें से इसको घटाएंगे तो यहाँ पर छियालीस हज़ार पाँच सौ बीस रुपये आएगा। आंसर में छियालीस हज़ार पाँच सौ उन्नीस रुपये सत्तानवे पैसे दिया हुआ है, जो कि छियालीस हज़ार पाँच सौ उन्नीस पॉइंट सत्तानवे यानी सत्तानवे का मतलब एक रुपया हो गया सीधा, तो छियालीस हज़ार पाँच सौ बीस रुपये जो है इसका बैलेंस यहाँ पर दो हज़ार सोलह में कंप्लीट हो रहा है। इस प्रकार से यहाँ पर हमने सिर्फ वही किया है, पंद्रह परसेंट से रिटर्न डाउन काटते चले गए। और इसके पहले जो हमारा पोजीशन चल रहा था उसमें हमने Depreciation को पूरी तरह से इसको कम्प्लीटली काटा है, जो कि पहले से ही निर्धारित था, जिस हिसाब से सवाल ये चल रहा था। इस प्रकार से ये सवाल कंप्लीट हो गया है। यहाँ से सवाल ये शुरू हुआ था और स्टार्टिंग हुई थी पहली मशीन, दूसरी मशीन और इनका Depreciation, पहली वाली का साल भर का, इसका छः महीने का, बैलेंस सीडी से बीडी हुआ। फिर इसका हमने इन दोनों का पूरे साल का दस दस परसेंट काट दिया, बैलेंस सीडी से बीडी हुआ। एक मशीन और खरीदी, जुलाई में हमने इसको बेच दिया। जब बेचा तो उसका Depreciation छः महीने का और उसका विक्रय मूल्य, सेलिंग प्राइस और उसका लॉस। इसके बाद इस मशीन का Depreciation और इसका छः महीने का इसका Depreciation ये रहा, दोनों Depreciation घटाने के बाद बैलेंस हुआ। इसको हम यहाँ लाए, यहाँ मेथड बदल गया। अब यहाँ पर इसी पर ही Depreciation कटेगा क्योंकि यहाँ पर ये रिटर्न डाउन चालू हो गया। इसका अब यहाँ से पंद्रह परसेंट कटेगा, ना कि दस परसेंट। इसका पंद्रह परसेंट ये आया ग्यारह हज़ार तीन सौ तिरसठ रुपये, जो कि घटाने पर चौंसठ हज़ार तीन सौ सत्तासी आया। और इसके बाद हम आगे बढ़े, फिर इसका भी पंद्रह परसेंट अगले साल काटा दो हज़ार पंद्रह में, और फिर बैलेंस सीडी करके सोलह में आ गए। सोलह में हमारा आंसर कंप्लीट हो गया, जो कि बुक से मैच हुआ है। बुक में थोड़ी सी तारीखों में गड़बड़ी दे दिया है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सवाल तो हमारा राइट हो ही गया है।